मैं शुबा मेंना आप सबका सौरण करते हैं। आज में आप सबके साथ शेयर दोगे पतोर बनाने की जासे हुए। पतोर जैन फैमिलीज में और राजिस्तान साइट में बहुता है। ऐसे बाने के लिए में घथपट पतोर बनाने के लिए यह मैंने एक कब बेसन लिया है । इसमें दो कब पानी डालूझगी पानी के बिल्कुल मैजर करने डालीएगा। पहले एक कप पानी दोगे थोड़ा बेशन खोल लेंगे हम, लगता है पतोर बनाना मुश्किल है लेकिन जब आप एक बार इस तरह बना कर देखेंगे आपको लेगा यह तो बहुत एजी है, एक कप पहले डाल चुकुम है पानी, एक कप पानी और डाल रही हूँ, तो एक जो भी थोड़ा बेशन मोटा है वो सब हटा दीजे, यह हमारा घोल तेयार हो गया है, पतोर बनाने के लिए अब हम इसमें असाले मिलाएंगे, पिंच करीब हिंग डालिए इसमें मैंने, हाफ टी स्पून हल्दी, नमक आप सादमसा डालिएगा, मैंने वन टी स्पून से थोड़ा कम लमक डाला है, और वन टी स्पून लाल मेंची, इन सब को अच्छे से मिला लीजे, यह ध्यार नहीं, यह सब तयाही आप गैस पर जब नहीं रख रखा है, तभी करें, यह सर मिल गया अच्छे से, आप हम अपना पतोर बनाने के लिए गैस ओन करते हैं, पतोर पतोर बनाने के लिए आपको मिक्षे को कंटिनियूसली चलाना होगा, एक फिन के लिए भी आपका हाथ में के बस पतोर बहुत जल्दी बन जाते हैं, वेसल जल्दी जल्दी गाड़ा हो जाएगा, बस इसमें गुखली नहीं पढ़नी चाहिए, और कुछ नहीं है, अगर आप कंटिनियूस चलाते रहेंगे, तो बुख्ली में नहीं पढ़ेंगी, जब कट आप पतोर का गौल बनाते हैं, उसी समय थालिया भी तयार करके रख लेंगे, क्योंकि हम इनको थाली में जमाएंगे, एक खास पर आप पतोर मीडियम फ्लेम पर ही बनाएं, जिससे बेस में कभी कच्चा लगता है, तो आराम से मीडियम फ्लेम पर बनाएं, आप देख सकते हैं, बेसन गाड़ा होने लगा है, इसको कंटिनियूसली हम चलाते रहेंगे, इससे की समय गाठे ना पड़े, कुल में लाकि दो से चार मिंड की अंदर पतोर बन जाते हैं, यह देखि हैं हमारे पतोर के जमाने का, तो अभी हम बेसन को गैस पर से उतार लेंगे, और एक थाली लेंगे, थाली में कोई तेल वगरा लगाने की जरूरत नहीं है, पतोर ऐसे ही अच्छे से जम जाते हैं पतोड आपको मोटे बनाने हैं पतले बनाने हैं वो आपके उपर है आपको इवन करने के लिए एक कटोरी की हेल्प ली जा सकती है लेकिन ये काम थोगा जल्दी जल्दी करना होता है क्योंकि बेसन ठंडा होके चमने लगता है अब हम इस साइड को पलट देंगे और इसको पहले साफ कर लेंगे थोड़े पतोड हम इस तरह भी जमाएंगे आप कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हलके हाँस्टे आप कट्वरी को ऐसे कर दीजे बत और जुन्हार के इवन हो जाएंगे थोड़े से अब तो चीथाली ले लेंगे तो से प्रोसीजर से इसमें भी जमा लेंगे देखिया थोड़ा थोड़ा बेसर ठीक होने लगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अब दस मिन के असपास इनको ऐसे चोड़ देंगे और उसके बाद फिर हम अपने पतोर काटेंगे कि पतोर थंड़े हो गए हैं उन्हें हम काट लेंगे काटने के लिए आप जिस भी साइज के चाएं काट सकते हैं सॉकी सब्य बादने के लिए मैं थोडे बड़े पतोर काटूंगी और रायता बनाने के लिए मिन्स या फिर ऐसे करמו के हैं अपने सारे पतोर पर डालें लिए अगर आपको पतोर मोटे बनाने हो तो आपकी चोईसे मैं थोड़े पत्ले पतोर बनाती हैं खास्तों से सुखी सब्जी जब बनाने होती है पतोर की उस में पत्ले वाले पतोर ही अच्छे लगते हैं कर लोग आदे पतोर हम स्थे बनाएंगे और बस दाए रेज़े के लिए थोड़े चोठे पतोर काटेंगे पतोर की सुखी सब्जी बनाएंगे लिए जो शोपी अ ontथा लिए levar हम नीचे ऑनेंगे नमक आप स्वादों साम मिलाएं मैं 1 टी स्पून मिला रही हूं 1 टी स्पून लालमेच 1 टी स्पून धनिया पाउडर और 1 टी स्पून ही अमचूर अमचूर भी आप अपने स्वाद से देख ले कम खट्टा खाते हो तो कम डाले अब हम इसको पहले मसालों को थोड़ा यहीं मिक्स कर लेंगे हलके हाथ से अब पैन में दो टेबल स्पून ओईल लुगे में सुखी सब्ची है थोड़ा सा ओईल लगेगा इसमें पिंच करीब ही डाल देंगे उसमें एक चम्मच राई डाल दूँगे और हल्दी जो है मैं या तेल में डालूँगी आदी चम्मच हल्दी डाल रहे हूं और अब हम ये पतोड इसमें पलट देंगें सुखे पतोड की सब्जी बहुत जल्दी बनती है बस एक मिन के लिए इसको हम मीडियम गैस पर रखेंगे और फिर सर्विंग बोल में पलट देंगे हमारे सुखे पतोड बन चुके हैं अब पतोड का रायता बना लेते हैं पतोड का रायता बनाने के लिए मैंने एक कफी दही लिया है इसको थोड़ा अच्छे से बीट कर लेंगे थोड़ा सा पतला करूंगी चौथ है करी पानी डाल दिया मैंने इसको रिकनसिस्टनसी चेक कर लेते हैं अभी दो चमज पानी अगा ज्यादा गड़ा है इसमे मसाले मिला देंगे आजी चमज नमक मिची लाल मिची स्वारा मुसा नमक और मिच आप अपने साब साब देख लें और आदा चमज बना हुआ जीरा अच्छे से मिलाकर और यह पतोड़ा हम इसमें डाल लेंगे यह हमने सुखे पतोड़ की सब्जी और पतोड़ का रायता बना लिया है आप प्लीज इसको जरूर ट्राइब कीजेगा मेरी रेसिपी के हिसाब से पतोड़ बनाईये खाईये खिलाईये मेरी रेसिपी को शेर कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मैं आप सबता थैंक्स कहती हूँ और वाचिंग मी एंड माई वीडियो थैंक्यू वेरी मच् मैं आप सब्सक्राइब कीजिए और वाचिंगा मैं आप सब्सक्राइब कीजिए और वाचिंगा